Well hello दोस्तों, सो हमने पिछले लेसन में सुर की PRACTICE की थी कि सुर आप किस तरह से स्ट्रॉन्ग कर सकते हो, सुरों की कैपेसिटी, आपकी ब्रीथिंग की कैपेसिटी आप कैसे बढ़ा सकते हो, ये मैंने पिछले लेसन में बताया था, ठीक है। सो आज हम इस लेसन में फिंगर मूवमेंट को आप कैसे you know flexibly movement कर सकते हो, उसके बाद में एक सुर से दूसरे सुर पे जो शिफ्टिंग होती है उसको आप किस तरह से अच्छे से परफॉर्म कर सकते हो, इसके लिए मैं आपको कुछ एक्सरसाइज बताने वाला हूँ, ठीक है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है फ्लूट प्लेइंग के पार्ट में या फिर इंस्ट्रूमेंट, कोई भी इंस्ट्रूमेंट प्लेइंग के पार्ट में ये वाला जो एक PRACTICE होता है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, ताकि आप जो भी आप पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट बजा रहे हो उसको अच्छी तरह से परफॉर्म कर पाओ, इसलिए, ठीक है। तो आपको अभी क्या करना है, अगर आपने सरगम की PRACTICE की है, उसके बाद में आपने उनको लॉन्ग होल्ड PRACTICE करके हर एक सुर को क्लियर, क्रिस्टल क्लियर जो है किया है एंड अच्छी तरह से होल्ड कर पा रहे हो, तो उसके बाद आपको कुछ फिंगर एक्सरसाइज, कुछ अलंकार पलटे, जो कि अलंकार एंड पलटे सिमिलर ही होते हैं, तो उनकी आपको PRACTICE करनी है, ठीक है। तो नॉर्मली पलटों में क्या होता है कि बहुत सारी वीडियोस मेरी फिंगर एक्सरसाइज के ऊपर है, जो कि I think चार से पाँच एक्सरसाइज की वीडियो है, तो मैं उनकी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके आपको उन वीडियोस को फॉलो करना है। उसमें मैंने बहुत से पलटे, अलग-अलग पैटर्न्स के पलटे बताए हैं, जो कि साइड फ्लूट पे है, बट कोई इशू नहीं है। Side flute and straight flute पे सिर्फ ब्लोइंग का डिफरेंस होता है, अदरवाइज फिंगर का जो भी मूवमेंट है, सुरों की जो पोजीशनिंग है, वो सारी सेम है। तो ऐसा नहीं करना है कि अगर आप साइड फ्लूट बजा रहे हो तो साइड सॉरी स्ट्रेट फ्लूट आप बजा रहे हो तो साइड फ्लूट की जो वीडियो है फॉलो नहीं कर सकते, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप साइड फ्लूट के ऊपर जो भी एक्सरसाइज बताई है, जो भी राग बताए हैं, जो भी गाने बताए हैं, उनके नोटेशंस या फिर उन वीडियोस को देख के स्ट्रेट फ्लूट पे आप बजा सकते हो, क्योंकि सिर्फ ब्लोइंग का डिफरेंस होता है, अदरवाइज फिंगर का फिंगर मूवमेंट, फिंगर पोजीशनिंग, सुर का पोजीशन, ये सब सेम होता है, ठीक है। तो फिंगर एक्सरसाइज की वीडियो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, उनको आप ज़रूर चेकआउट करिए, या फिर आप यूट्यूब पे सर्च करिए कि पलटे ऑन फ्लूट या फिर अलंकार्स ऑन फ्लूट एक्सरसाइज, ये सारी फिंगर एक्सरसाइज फॉर फ्लूट, इस तरह से आप सर्च करिए सर्च बार में, तो आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी जिसमें बहुत सारे अलग-अलग पैटर्न्स के पलटे बहुत लोगों ने बताए हैं। तो उन पलटों को आपको आपके बुक में नोट डाउन करके उनको अच्छी तरह से PRACTICE करना है, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर तीन का पलटा है तो ये तीन का पलटा ऐसे बजेगा। तो इस तरह से पलटे एक पैटर्न्स, तीन का पलटा, चार का पलटा, पाँच का पलटा, दो का पलटा, या फिर और ऐसा इस तरह से। तो ये सारे सारे ग रे ग रे ग म, इस तरह से इसका पैटर्न है। तो आपको बहुत से एक्सरसाइज, बहुत मतलब हज़ारों लाखों आपको पैटर्न्स मिलेंगे, बट आपको इतने करने नहीं हैं। एटलीस्ट मिनिमम आपको तीस से चालीस पैटर्न्स को अच्छे तरह से यूट्यूब से आपको अलग-अलग पैटर्न्स को ढूंढना है, नोटबुक में उसको कॉपी करना है एंड उसको आराम से धीरे-धीरे स्टार्टिंग में पढ़ पढ़ के बजाने की कोशिश करनी है एंड then धीरे-धीरे उसकी स्पीड आपको इंक्रीज़ करनी है। जैसे तीन का पलटा मैंने अभी स्लो बजा तो फास्ट में इस तरह से फ्लो को धीरे-धीरे आपको बढ़ाना है। स्टार्टिंग में तो नहीं होगा, स्टार्टिंग में आपको फास्ट ट्राई भी नहीं करना है, बहुत ही slow you know baby steps लेके धीरे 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 उसको स्पीड में कन्वर्ट करना है। एकदम से करने जाओगे तो आप अटक अटक के बजाओगे एंड उसका कुछ फ़ायदा नहीं होता फिर, है ना। तो धीरे धीरे समझ के बजाइए एंड जितना हो सके उतना ज़्यादा पलटों की एक्सरसाइज करिए, ठीक है। तो अभी मैं सारे पलटे नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाई है, तो उनको आप अच्छे से समझिए, वीडियोस में अच्छे से मैंने उसको डिटेल में बताया है। और मेरा नहीं देखना चाहते तो बहुत सारे यूट्यूब पे और अवेलेबल है, तो उनके आप देखिए, उन्होंने जो आपको बताया है कि ए पलटे को किस तरह से बजाना है, तीन के पलटे को किस तरह से बजाना है, इस तरह से उनकी वीडियोस देख के आप फॉलो कर सकते हो। मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि आप मेरी वीडियो देखें, बहुत सी वीडियोस अवेलेबल है फ्लूट लेसन्स की, फिंगर एक्सरसाइज की, वो आप देख लीजिए, उसमें से आपको जो अच्छी लगे उसको अच्छे से फॉलो करिए एंड अच्छे से PRACTICE करिए, ठीक है। अगर ये एक्सरसाइज या फिर अगर आपको और अच्छे से डीपली सीखना है, वन टू वन सेशन में सीखना है, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। बहुत ही कम फीस जो है मैं लेता हूँ, जहाँ पे वन टू वन सेशन में सबको मैं सिखाता हूँ। बहुत ही कम स्लॉट्स अवेलेबल है, मतलब मैंने ज़्यादा ऐसे स्लॉट्स रखे नहीं हैं, अ, क्योंकि वन टू वन सेशन में बहुत ही ज़्यादा यू नो टाइम देना पड़ता है। तो अगर आपको मेरे पास सीखना है तो आप, अ, मेरा व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया है, तो वहाँ पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो व्हाट्सएप पे, ठीक है। तो मैं पर्सनली आपसे बात करूँगा एंड आपको अच्छा लगे तो आप मेरा ऑनलाइन क्लास जो है वो ज्वाइन करके मेरे से पर्सनली सीख सकते हो, ठीक है। तो इतना PRACTICE करिए, इससे आपका फिंगर मूवमेंट जो है अच्छा फ्लेक्सिबल होगा एंड साथ में एक सुर से दूसरे सुर पे शिफ्टिंग करना होता है वो भी आप अच्छे से बाद में परफॉर्म कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे रुकते हैं, इतना PRACTICE करिए, उसके बाद में हम नेक्स्ट लेक्चर में, अ, ताल के साथ आप किस तरह से PRACTICE कर सकते हो ये मैं आपको बताऊंगा। तब तक के लिए keep practicing, stay happy and bye bye.